एक दिन की बात है, जब संत महात्मा का सत्सन चल रहा था, हजारों लाखों श्रद्धालू उस सत्सन में बैठे हुए थे, संत महात्मा ने अपने प्रवचन पूरा करने के बाद कहा की, इस पुरे प्रवचन के विशय में अभी भी किसी के मन में कोई शंका हो तो वे बताए हजारों लाखों श्रद्धालू के बीच उस अपाहिच पुत्र के पिता ने संत महात्मा से एक सवाल किया की, ते महात्मा हम सब निस्वार्थ भाव से जरूरत मंद लोगों की सेवा करते हैं, और हमारा पूरा परिवार अहिंसा के मार्ग पर चलता है, कभी भी किसी के बा बात नहीं बता सकता, फिर भी आपके मन में दुविधा है, तो सुनो। इतने में उसके किसी दोस्त ने आवाज लगाई, तो यह खाना वही छोड़ कर, अपने दोस्त से बात करने बाहर चला गया। इतने में ही एक कुट्ता घर में घुस आया, और उसने थाली में मुह डाला और रोटी खाने लगा। लड़का जैसे ही घर में वापिस आया, और कुट्ते को थाली में मुह डालता हुआ देखकर, पास ही में एक लोहे का बड़ा सा डंडा पड़ा हुआ था, उसने यह भी नहीं सोचा, कि खाना तो जूठा हो चुका है। बिना सोचे समझे उस कुट्ते की दोनों टांगों पर इतनी जोर से लोहे का डंडा मारा, कि वह कुट्ता अपनी जिंदगी में जब तक जिंदा रहा, दोनों पैरों से बेकार होकर घसीटे घसीटे जिंदगी जिया, और तडप तडप कर मर गया। यह उसी कुट्ते की बद्दुआ का फल है, जो इस जन्म में यह दोनों टांगों से अपाहिच पैदा हुआ है। जो भी कर्म करो सोच समझ कर करो। आप अपने कर्मफल से नहीं बच सकते। आप जहां भी जाते हैं, जो कुछ भी करते हैं, आपके कर्म ही आपको शान्ति पूर्वक देख रहे होते हैं। किसी भी दिन आपको आपके कर्म का फल पृत्वी पर वहन करना ही होता है। इसी लिए हर समय उचित कर्म करना अनिवार यहे। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कर्म को प्रधानता देते हुए यहां तक स्पष्ट किया है कि व्यक्ति की यात्रा जहां से छूटती है। अगले जन्म में वह वही से प्रारम्ध होती है। जो प्रकृती के नियमों का पालन करता है। वह परमात्मा के करीब है लेकिन ध्यान रहे यदि परमात्मा भी मनुष्य के रूप में अवत्रित होता है तो वह उन सारे नियमों का पालन करता है जो सामान्य मनुष्यों के लिए हैं।